So what is up guys, welcome to the Q and A session. तो आपको जैसा कि पता है हर हफ्ते हम एक सेशन करते हैं। ओरिजिनल प्लान सैटरडे का था, but I thought Sunday might be a bit better क्योंकि थोड़ा चिल में लोग देख सकते हैं, तो इसको हम सैटरडे की जगह संडे की तरफ मूव कर रहे हैं। ये हो गई पहली बात। तो यहाँ पे मैं आप लोगों से रेगुलरली क्वेश्चंस पूछता हूँ, तो हर हफ्ते में है अराउंड थर्सडे फ्राइडे के आसपास मैं आपको एक ट्वीट और एक कम्युनिटी पोस्ट कर देता हूँ कि यार अपने अपने क्वेश्चन छोड़ दो, इन क्वेश्चंस को हम इस वीकेंड के सेशन में आंसर करेंगे। तो इस बार काफ़ी ज़्यादा क्वेश्चंस आए हैं, कुछ जो रेपिटेटिव थे तो वो मैंने पिक नहीं किया क्योंकि उनका आंसर दूसरे क्वेश्चन में पिक हो गया है, राइट। बट हम आंसर मोस्टली सारे के सारे क्वेश्चंस कर रहे हैं, गिव और टेक वन और टू, जैसे टैक्स से रिलेटेड है वो भी मैंने डाला है, मैं आपको बता दूंगा कि यहाँ पे ये करना है ये नहीं करना है। तो वो सारे क्वेश्चंस आज के इस वीडियो में हम डिस्कस करेंगे। अगर आपको ये सेगमेंट पसंद आ रहा है तो लाइक बटन ज़रूर दबा दें, काफ़ी ज़्यादा प्रोत्साहन मिलता है बिकॉज ये सेगमेंट बनाने के लिए मैं प्रेजेंटेशन खुद ही प्रिपेयर कर रहा हूँ, स्क्रीनशॉट्स ले रहा हूँ, बहुत सारी चीज़ें हैं, प्लस ये वीडियोज़ लंबे हैं, तो थोड़ा सा अगर आपको ये कॉन्टेंट अच्छा लग रहा है एंड वैल्यू दे रहा है तो मेक श्योर कि आप लाइक बटन दबा रहे हैं एंड चैनल पर सब्सक्राइब कर रहे हैं। With that being said guys, चलिए चलते हैं हमारे पहले क्वेश्चन की तरफ। एज ऑलवेज पहले हम Twitter वाले क्वेश्चंस लेंगे, उसके बाद यूट्यूब कम्युनिटी पोस्ट वाले क्वेश्चंस लेंगे, राइट। सो Twitter का पहला क्वेश्चन जो है वो है what do you do for a living. So मेरी अगर बात करें यहाँ पे, ऑफ कोर्स यूट्यूब आप लोगों को पता है कि यूट्यूब मैं करता हूँ, यूट्यूब में अर्निंग कितनी है ये मैंने फाइनेंशियल फंडा चैनल पे शेयर किया है। फाइनेंशियल फंडा चैनल का लिंक आपको नीचे मिल जाएगा, वहाँ पे मैंने ये चैनल का डैशबोर्ड वगैरह दिखाया था। स्पॉन्सरशिप्स की जहाँ तक बात करें गाइस, बेयर मार्केट है, there are not a lot of sponsorships, तो मोटा मोटा जो इनकम है वो वही है चौदह पंद्रह हज़ार जो मैंने ऑलरेडी शेयर कर रखा है। इनफैक्ट उस वीडियो में जो शेयर किया है तब ज़्यादा थी क्योंकि मार्केट की कंडीशन अलग थी, आज की डेट में वो और कम हो गई है। फर्स्ट थिंग। सेकंड, मैं और क्या करता हूँ, सो मैं एक मार्केटिंग टीम लीड कर रहा था for a project called Zionverse, जो कि एक वेब थ्री गेमिंग का प्रोजेक्ट है पिछले दो साल से। राइट now मैंने वो मार्केटिंग टीम का लीड का पोजीशन से हटकर अभी मैं स्ट्रैटेजी में हेल्प कर रहा हूँ ज़ायनवर्स को, एज वेल एज ये रादर ज़ायनवर्स की टीम के साथ ही काम कर रहा हूँ, एज वेल एज मैं पार्टनरशिप्स, स्ट्रेटेजिक पार्टनरशिप्स है वो ज़ायनवर्स पे लीड करता हूँ। So this is what I do from a job perspective. And YouTube का आपको पता ही है। इन पैरेलल अगर मैं आपको बताऊं तो मैं मैंने 2014 में पाइथन पे प्रोजेक्ट किया है डेनमार्क में जाकर। सो मैं वो पाइथन वापस से अब थोड़ा रिफ्रेश कर रहा हूँ बिकॉज आठ साल मैंने कुछ कोडिंग वगैरह नहीं की। So that takes away from a lot of what I do, but मुझे सॉलिडिटी समझता है, स्मार्ट कॉन्ट्रैक्ट्स पढ़ना आता है, वो सारी चीज़ें हैं, तो उतना ही मेरा एक्सपीरियंस रहा है कोडिंग का पिछले आठ साल में, तो I am getting back to it. So Python और उसके बाद I will get into data science and data analytics a little bit, and then वहाँ से देखते हैं हम कहाँ जा सकते हैं। So that's the plan.
to add those kind of skills on the skills front and living वाली फ्रंट में मुझे क्या हेल्प करेगा, उसके लिए मैंने गूगल का जो प्रोजेक्ट मैनेजमेंट का स्पेशलाइजेशन स्लैश प्रोफेशनल सर्टिफिकेट है वो मेरा ऑलमोस्ट रैप अप हो, हो गया है। अगले दो तीन दिन में वो मैं पूरा का पूरा मेरा सर्टिफिकेशन कंप्लीट हो जाएगा। सो दैट्स अनदर थिंग जो मैं कर रहा हूँ जो मेरे लिविंग में मुझे हेल्प करेगा। आई डू बिलीव कि यूट्यूब करो ठीक है, बट एक करियर पैरेलल में चलना चाहिए, not because of the the risk, क्योंकि यूट्यूब बहुत ही अप डाउन होता है, बहुत ही वॉलेटाइल है as a career, but because हम ह्यूमन बींग्स को ना मल्टीपल चीज़ें ड्राइव करती हैं लाइफ में, तो एक चीज़ से वो वो एक्साइटमेंट विद टाइम चली जाती है। So it is very important मेरे हिसाब से एटलीस्ट। तो that's what I am doing. And financial funda channel आपको पता ही है, फाइनेंशियल फंडा चैनल करंटली करीब करीब डेढ़ हज़ार रुपये से लेके दो हज़ार रुपये पर मंथ मुझे देता है। That's all, no sponsorships whatsoever. Channel बहुत छोटा है, दस हज़ार सब्सक्राइबर जस्ट हम टच करने वाले हैं थोड़े टाइम में, तो वो भी अगेन आप चेकआउट कर सकते हैं। सो दैट्स काइंड ऑफ मोटा मोटा आंसर ऑन कि क्या चल रहा है। मूविंग ऑन गाइस, नेहा पूछते हैं कि टेक्निकल एनालिसिस करें ईटीसी का, यानी कि इथीरियम क्लासिक का, और मर्ज का क्या इफेक्ट होगा। Now Ethereum classic guys technically एक डेड चेन है। यहाँ पे फिर मैंने उनको बोला था कि डेड चेन है, तो नेहा ने बोला कि यार ग्यारह डॉलर से वो फोर्टी फोर डॉलर्स आया है, डेड चेन है बट वो पंप्स दे रहा है, तो क्या ETC is a good opportunity? So मेरा ओपिनियन बहुत सीधा सा है guys, Ethereum, there is a reason कि इथीरियम प्रूफ ऑफ स्टेक पे जा रहा है, एंड देयर इज अ रीजन कि इथीरियम में Vitalik and all of these guys believe कि प्रूफ ऑफ स्टेक एक अच्छा इकोसिस्टम है। प्रूफ ऑफ स्टेक आने के बाद इथीरियम का डिमांड बहुत ज़्यादा बढ़ेगा इंस्टीट्यूशनल इन्वेस्टर्स के पास, क्योंकि वो एनर्जी एफिशिएंट होने के यहाँ पे प्रॉब्लम जो है वो सॉल्व हो जाती है। This is one. Second, अगर ईटीसी की बात करें, आ, मेरा मैंने पहले आपके साथ शेयर किया था कि ईथ 2.0 के बाद क्या हो सकता है, राइट। मेरा ऐसा मानना था कि बहुत सारे लोग ईथ 2.0 जब आ जाएगा, प्रूफ ऑफ स्टेक में आ जाएगा, तो जो इथीरियम माइनिंग करते हैं वो लोग ईटीसी, रेवन कॉइन ये सब की तरफ आएंगे एंड इनका डिमांड बढ़ेगा। But here is a problem, अब जो प्रूफ ऑफ वर्क और प्रूफ ऑफ स्टेक की चेंज ही अलग होने की बात हो रही है, तो वी डोंट नो अगर ऐसा हो जाता है कि जो करंट इथीरियम चेन है वो प्रूफ ऑफ वर्क रह जाएगी और एक जो फोक बनेगा, नया बनेगा जो, वो प्रूफ ऑफ स्टेक में चला जाएगा, देन मे बी ईटीसी का डिमांड उतना ना रहे। तो इस तरह की सिचुएशन में स्पेक्यूलेशन करना I will stay away from personally, क्योंकि फाइनली तो अगेन स्पेक्यूलेशन है, स्टॉक मार्केट हो, क्रिप्टो मार्केट हो, किसी भी तरह की चीज़ हो, तो थोड़ा सा रिस्की यहाँ पे हो सकता है। तो मैं इस रीज़न को दिमाग में रखते हुए ईटीसी से बहुत लॉन्ग टाइम से बहुत दूर रहता हूँ personally. I don't believe it is a sound chain. Now Wajid Pathan भाई पूछते हैं कि vision about Lovely Inu coin. देखो मेरा बहुत सिंपल सा आंसर मैंने उनको बताया कि अनफॉर्चुनेटली ऐसे शिट कॉइन्स का कोई विजन रहता नहीं है। सो पॉइंट इज, जिन भी प्रोजेक्ट्स में बहुत टाइम से लास्ट ईयर से बोलता रहा हूँ, जिन भी प्रोजेक्ट्स के नाम में ही पॉपुलर बंदे का नाम है या कोई और पॉपुलर प्रोजेक्ट है उसका नाम डाल दिया, यानी कि अपने नाम में डोज लगा दिया, अपने नाम में यूनू लगा दिया, अपने नाम में ईलॉन लगा दिया, इस तरह की चीज़ें जो हैं ये एक ही चीज़ बताती हैं कि उनको वो जो कॉइन का क्रिएटर है वो खुद पैसा बनाने में इंटरेस्टेड है, वो एक सेकंड भी सोचेगा नहीं रगपुल करने में, राइट। तो ऐसे कॉइन्स के कोई विजन नहीं है। सेम मेरा मानना था शिबा इनू को लेकर, बट शिबा इनू की जो कम्युनिटी वाली साइड से काफ़ी प्रेशर एंड डेवलपर्स की तरफ से काफ़ी प्रेशर आ रहा है कि मल्टीपल चीज़ें लॉन्च किए जाएं, multiple utilities and use cases launch किए जाएं। If they come out very very well, great great for Shiba Inu holders, but all in all Shiba Inu start क्यों हुआ था वो चीज़ इंपॉर्टेंट है। शिबा इनू ने मार्केटिंग कैसे की थी, विटालिक ब्यूटेरिन भी इन्वेस्टर है, जबकि उन्होंने खुद ही विटालिक ब्यूटेरिन को जो है पैसे वहाँ पे कॉइन्स भेज दिए थे। तो ये कुछ चीज़ें इंपॉर्टेंट हैं कि इन्होंने स्टार्ट गलत लिया था, अभी शायद वो चेंज करते हैं, आई डोंट नो। वैसे तो बोलते हैं कि फितरत कभी बदलती नहीं है, तो हमें पता नहीं है। मैं इस रीज़न की वजह से इस तरह के कॉइन से यूजुअली दूर रहता हूँ। आई डू बिलीव इनके ऊपर कोई विजन ना ही आप रखना चाहिए आपको, ना ही इनके फाउंडर्स का कोई विजन है। बहुत सारे यूट्यूबर्स आपको पंप करते दिख जाएंगे, ये कॉइन ले लो, ये ले लो, वो ले लो, एंड वो सारा का सारा स्पेकुलेशन में एक और बड़ा स्पेकुलेशन है। हम स्पेकुलेशन करते हैं, बट जब हम फंडामेंटल्स देखते हैं, टीम देखते हैं, तो हमारा उस स्पेकुलेशन का, उस बेट का जो, एंड ये स्टॉक मार्केट में भी सेम है, उस बेट का जो फेल होने का चांस है उसको कम करने की कोशिश करते हैं। With these kind of coins, it is very difficult in my opinion. So I don't think there is a vision per se यहाँ पे इस तरह के coins की। Moving on, uh, सुमन भौमिक पूछते हैं कि ETH 2.0 के बाद हम कौन से ऑल्ट कॉइन्स में बड़ा पंप एक्सपेक्ट कर सकते हैं और किन में बड़ा डंप एक्सपेक्ट कर सकते हैं, एक स्पेसिफिक और फुली एक्सप्लेन्ड आंसर दे दो। सो माय आंसर इज, अगर आप ये चीज़ के हिसाब से आप पैसा इन्वेस्ट करने वाले हैं तो ये बहुत ही गलत क्वेश्चन है। You should ask ETH 2.0 के बाद ETH में क्या होगा, what will happen to ETH, what problems does ETH solve, ETH क्या प्रॉब्लम सॉल्व करता है आफ्टर मर्ज, जिसकी वजह से कुछ और कॉइन्स का यूज कम हो सकता है। So for example short term हो सकता है मैटिक कम यूज हो, but short term, because Matic जिस तरह से चीज़ों को फॉलो कर रहा है वो बहुत अलग है। एंड मैटिक पे मैंने एक recently full fledged Matic fundamental analysis वाला वीडियो बनाया, आप देख लो, दो चार दिन पहले की बात है, और इस वीक में मैं और फंडामेंटल्स वाले वीडियोस लेकर आ, आ ही रहा हूँ। सो देन वो पूछते हैं कौन से कॉइन्स में डंप है, तो ये तो फ्यूचर प्रिडिक्ट करने वाली बात हो गई, राइट। टू बी ऑनेस्ट, जो और स्मार्ट कॉन्ट्रैक्ट प्लेटफॉर्म्स हैं उनकी कम्युनिटी तो कहीं जा नहीं रही, राइट। तो अगर कोई डंप आता भी है तो वो कोइंसिडेंस के बेस पे हो सकता है। I think, I don't think कि ETH 2.0 से रिलेटेड ऑल्ट कॉइन्स में डंप आएगा। आई थिंक ओवरऑल मार्केट में अगर डंप आता है तो बात अलग है, राइट। नाउ क्योंकि ETH 2.0 या ETH मर्ज के बाद जो इथीरियम आना है, बेसिकली।
That is not solving for gas fee. Most probably gas fee पे ज़्यादा असर नहीं पड़ने वाला। सो स्टिल लोग यूज़ करेंगे ईथ। जो, जो बंदा मैटिक यूज़ करता है, क्योंकि वहाँ पे ट्रांजैक्शन फ़ी एक रुपए से भी कम है, इनफैक्ट आधे रुपए से भी कम है, वो बंदा इथीरियम पीओएस में भी जो है फ़ी हम दस बीस डॉलर एक्सपेक्ट कर ही सकते हैं और कुछ नहीं तो पे करे नहीं, ऑफ कोर्स नॉट, राइट। तो वो यूज़ केस के ऊपर डिपेंड करता है। एंड दिस इज ये, ये तरीका is going to be very difficult कि आप सही से आंसर कर पाओ, क्योंकि मार्केट क्या करेगी ये गारंटी से किसी को पता नहीं होता। इथीरियम में buy the rumour sell the news होगा या नहीं होगा किसी को पता नहीं है। क्यों? क्योंकि इथीरियम एक ऐसा, ऐसा एसेट है जो सब लोग होल्ड करना चाहते हैं। बहुत सारे एसेट्स में होता है। मैटिक में आपने नोटिस किया होगा, डिज्नी के टाइम पे हुआ, उसके पहले कार्डानो में भी हुआ है, हर एसेट में या हर कॉइन में ऐसा हुआ है। बट ईथ एक ऐसा कॉइन है जिसको लोग डंप नहीं करना चाहते। And when I say dump I mean बेचना नहीं चाहते। मेरे, मैं, मेरे जान पहचान में लोग हैं जिन्होंने ईथ हज़ार डॉलर के नीचे ले रखा है, एंड जब वो दो हज़ार, पाँच हज़ार गए, they don't want to sell, वो ईथ होल्ड करना चाहते हैं, राइट। सो वो डिमांड कहाँ जाएगी, आई डोंट थिंक वो डिमांड को आंसर करने वाला अभी मार्केट में कोई और कॉइन है personally. Darsh Vain, great name by the way, वो पूछते हैं कि ब्रो एक हार्डवेयर वॉलेट खरीदा है पर ट्रांसफ़र करने हैं कॉइन्स उसमें और चीपली करने हैं, मेरे पास यूएसडीटी है, यूएसडीसी है और बीयूएसडी है, इनको ERC20 ये हार्डवेयर वॉलेट करता है, एनी कैसे चीप किया जाए, any idea? So first of all अगर आपने लेजर लिया है तो यहाँ पे आपके पास मल्टीपल चेन्स का ऑप्शन है। आप BNB अकाउंट उसमें ओपन करें एंड उसमें आप बाइनेंस चेन के थ्रू भेजेंगे तो वो BNB के अंदर आ जाएगा। सो BUSD आप वैसा देख सकते हैं। USDC, USDT अगर आपके पास ह्यूज अमाउंट है तो I will suggest use ERC, क्योंकि ERC20 is going to be a relatively safer chain in all. अब अगर आप बोलते हो नहीं नहीं मेरे को ट्रॉन चेन ही करना है, तो लेजर जो है वो आपको ट्रॉन चेन भी करने देता है। आपको ट्रॉन का एड्रेस अपना लेना है, एक अकाउंट बनाना है and you will be able to do that. Now unfortunately मुझे क्या नहीं पता है कि इन्होंने कौन सा वॉलेट लिया है, जब तक मुझे वो पता नहीं चलेगा मैं आंसर नहीं कर सकता। तो दर्श अगर आप ये वीडियो देख रहे हो तो मेक श्योर कि आप मुझे उसी कमेंट में, Twitter में ही आंसर कर दें कि कौन सा वॉलेट है, तो मैं वहाँ पे आपको Twitter पे ये क्वेश्चन थोड़ा बेटर आंसर कर पाऊंगा, डिपेंडिंग ऑन कौन एग्जैक्टली कौन सा वॉलेट है। क्योंकि देखो नैनो एस एक अलग चीज़ सपोर्ट करेगा, ट्रेजर वन अलग चीज़ सपोर्ट करेगा, तो वो चीज़ आप मुझे ज़रा बता देंगे तो मैं बेटर आंसर कर पाऊंगा। बट मोटा मोटा लेजर वगैरह जो है वो मल्टीपल चेन्स आपको एनेबल करते हैं।
अक्षय पूछते हैं कि ऑल्ट पेयर्स के साथ क्या होगा अगर यूएसडीटी कोलैप्स हो गया, राइट right? तो उन्होंने what is the best stable coin to buy alt coin, suppose कि कल यूएसडीटी कोलैप्स हो जाए कि क्या होगा, क्या करना चाहिए। So first of all guys, USDT अगर कोलैप्स हो जाता है, मोटा मोटा पूरी क्रिप्टो मार्केट कुछ टाइम के लिए कोलैप्स करेगी, बहुत बुरी वाट लगेगी, बहुत ही ज़्यादा बुरी हालत होगी अगर यूएसडीटी कोलैप्स करता है, पहली बात। तो हमारा least of our worries is going to be हमारे ऑल्ट कॉइन का क्या हो रहा है, right. The biggest worry is going to be कि क्रिप्टो मार्केट बचेगा भी या नहीं, पहली बात। दूसरा, जब आप किसी ऑल्ट कॉइन लेते हो, मान लो ये ऑल्ट कॉइन भी एज इन माई बैड, मान लो आप कोई स्टेबल कॉइन लेते हो, यूएसडीटी, यूएसडीसी, या आप इसको आईएनआर भी समझ सकते हो। आपने मान लो मैटिक खरीद लिया एज एन एग्जाम्पल, या इथीरियम खरीद लिया, आपने यूएसडीटी दिया, इथीरियम खरीद लिया, यूएसडीसी दिया, इथीरियम खरीद लिया, अब आपके पास आ गया इथीरियम। आपके पास अब इथीरियम है, आपके पास इथीरियम स्लैश यूएसडीटी नहीं है, आपके पास इथीरियम स्लैश यूएसडीसी नहीं है, आपके पास इथीरियम है। आप उसको जिस मर्जी ऑल्ट कॉइन में बेच सकते हो, जिस मर्जी स्टेबल कॉइन में बेच सकते हो, इथीरियम विड्रॉ होगा। तो अगर आपने मान लो, आपने मान लो यू, आपने मान लो यूएसडीटी की जगह टेरा यूएसडी यूज़ किया था, ठीक है, टेरा यूएसडी यूज़ किया था और इथीरियम खरीद लिया था, टेरा यूएसडी यूएसडी जो है वो कोलैप्स हो गया। अब आपका इथीरियम क्या हुआ, इथीरियम तो आपके पास ही है, तो फर्क नहीं पड़ता आप कौन से स्टेबल कॉइन से खरीद रहे हो या वो स्टेबल कॉइन की क्या दशा है। आपने इथीरियम खरीद लिया, अब आपके पास इथीरियम है। ये मैं आंसर इतना डेप्थ में जाके क्यों कर रहा हूँ क्वेश्चन, बिकॉज ये क्वेश्चन बहुत सारे लोगों की तरफ से आया है पहले भी, स्पेशली जो लोग नए स्टार्ट कर रहे हैं। So by the way, like button जरूर दबाएं गाइस। दूसरा, what will happen to alt pairs? Pairs को कुछ नहीं होगा, ठीक है, again just to reiterate, pairs को कुछ नहीं होगा क्योंकि जब बंदा एक ऑल्ट कॉइन खरीद लेता है स्टेबल कॉइन देकर, तो उसके पास वो ऑल्ट कॉइन रहता है, स्टेबल कॉइन का रोल खत्म। स्टेबल कॉइन का रोल सिर्फ तब तक है जब आप ट्रेड कर रहे हो, बाय या सेल कर रहे हो with that specific stable coin, उसका रोल खत्म उसके बाद, राइट। शौर्य पूछते हैं कि मेरा क्या थॉट है सैंक्शंस ऑन टोर्नेडो कैश। तो इस पर मैंने एक वीडियो भी बनाया था कि मेरा क्या थॉट है, बट आप लास्ट ईयर से एटलीस्ट जब से मैंने क्रिप्टो वीडियोस बनाने स्टार्ट किए हैं तब से मुझे काफ़ी लोगों ने मनेरो एंड ये सब कॉइन्स के बारे में पूछा है, and including then also BitTorrent and ऐसे। तो मेरा क्वेश्चन और याद मेरा आंसर हमेशा से ऐसा होता था कि ये ऐसी कैटेगरीज हैं जिनमें गवर्नमेंट एंड रेगुलेशन साइड से बहुत प्रॉब्लम आ सकता है, तो इसलिए मेरा सजेशन ऐसा होता था कि इनसे दूर रहना यूजुअली बेटर है, एंड मैं खुद भी यही करता था। सो व्हाट हैपेंड वाज, जब मैं ऐसा आंसर देता था लोग चिढ़ जाते थे मेरे पे, but this is exactly what is happening. So privacy related चीज़ें are going to cause a regulatory pushback, पहली बात। uh, क्या वो रेगुलेटरी पुशबैक सही है? नॉट रियली। आई थिंक यहाँ पे प्रिवेसी एक फंडामेंटल ह्यूमन राइट है। मैं क्या प्राइवेट रखना चाहता हूँ, क्या public रखना चाहता हूँ, एक फंडामेंटल ह्यूमन राइट है।
एक चीज़, एक एक सर्कल में, एक दायरे में रहते हुए, राइट। सो फॉर एग्जाम्पल, अगर मैं, अगर अब मैं एज इन अगर कोई भी आदमी अपना इनकम प्राइवेट रखना चाहता है, दैट वोंट वर्क, क्योंकि गवर्नमेंट के कुछ लॉज हैं पूरे वर्ल्ड में, right. So you should not do that and you can not do that. अगर आप कैश में सब कर रहे हो देन हाँ फाइन, बहुत लोग करते हैं, राइट, वो लोग सिर्फ कैश में करते हैं। कैश का करोगे तो एक कच्ची रसीद आपको दे देंगे, अगर आप चाहते हो पक्की रसीद तो जीएसटी लगेगा भाई। तो ऐसा बहुत जगहों पे आपने नोटिस किया होगा। तो इस तरह की चीज़ों में मेरा तो पर्सनल ऐसा मानना है कि लोगों के पास एक फंडामेंटल राइट होनी चाहिए कि आप अपना इन्फॉर्मेशन या अपना जो भी है आप public रखो। सेल्फ डिक्लेरेशन पे टैक्स सिस्टम्स चलते हैं, तो सेल्फ डिक्लेरेशन पे रहने दो। बट अगर गवर्नमेंट को शक होता है, I think at that point government के पास वो अथॉरिटी होनी चाहिए कि वो डिमांड कर लें data. I think that is a good model कि प्राइवेट रख लो, बट अगर गवर्नमेंट को लगता है कुछ गड़बड़ है वो डिमांड कर लें और उनको इमीडिएटली वो मिल जाना चाहिए। I think this is a good thing, right. Information sharing जो है दैट शुड हैपन। बट जहां तक हम बात करते हैं टोर्नेडो कैश जैसे प्लेटफॉर्म्स की, it is going to be very difficult कि इस तरह की चीज़ को एग्जीक्यूट कर पाओ, क्योंकि आना जाना दोनों तरफ से प्रॉब्लम है। The same way complete decentralisation एक प्रॉब्लम क्रिएट करता है, क्योंकि अगर कंप्लीट डिसेंट्रलाइजेशन हो गई, आर्मी वालों का क्या होगा, राइट right? क्यों अगर कंप्लीट डिसेंट्रलाइजेशन है तो क्यों कोई एक देश के लिए लड़ेगा, सब फिर पैसे के लिए लड़ेंगे, राइट right? अपने ये वाले एंगल्स जो हैं nobody has thought of, और maybe people have, but उनको लगता है कंप्लीट डिसेंट्रलाइज होनी चाहिए, पूरी गवर्नमेंट डिसेंट्रलाइज होनी चाहिए। That can not work, right. Same way I think ये जो पूरा सैंक्शंस का किस्सा है, आई थिंक ये अनफेयर है 100%, बट ये होना ही था। दिस ऑल्सो आई नो, ये मैंने पहले भी मेंशन किया है। एंड जब रेगुलेटरी क्रैकडाउन आएगा तब आएगा। With time I do think ऐसी टेक्नोलॉजीज बनने लगेंगी, ऐसे सॉल्यूशंस बनने लगेंगे जहां पे प्राइवेसी मेंटेन्ड रहेगी unless the government wants. I think that is a good way to go about things in future. उसको शायद पाँच साल लग सकता है, दस साल लग सकता है, definitely. On the Tornado Cash thing, very unsure. I think अगर आपको क्रिमिनल एक्टिविटीज को रोकना है तो it is a good thing to do, right. And इसके अलावा कोई ऑप्शन नहीं है। आप टोर्नेडो कैश में कैसे आप रिस्ट्रिक्शन लगाओगे, how are you going to do that, right. तो इसलिए उन्होंने रिस्ट्रिक्शन लगाया and they are trying to stop that flow of funds. लोगों को पसंद नहीं आ रहा है, अंडरस्टूड। मुझे पसंद आएगा hundred percent, of course not, right. मुझे भी कोई नहीं चाहिए कि कोई ओपन सोर्स डेवलपर्स को बिना बात के गिरफ्तार करें, ये सारी चीज़ें करें। But at the same time unfortunately given the current state of जिस तरह से फंड्स फ्लो हो रहे हैं, I I think it is a almost a fair action. अब इसमें क्या बेटर हो सकता था, I don't know to be honest, क्योंकि टोर्नेडो कैश जैसी चीज़ पे आप क्या करोगे, राइट। आप उनके डेवलपर्स को ज़रूर सुपीना कर सकते हो, उनसे बात कर सकते हो, but of course they won't they won't say a lot of things, right, because उनको खुद को पता नहीं है। ये स्मार्ट कॉन्ट्रैक्ट डेवलप्ड है, वो सब हैंडल करता है, राइट। तो डेवलपर्स के हाथ में भी नहीं है। सो जब वो पूरा इम्यूटेबल सिस्टम है, I don't think they had a lot of solutions.
What is the future of domain names? तो आई थिंक डोमेन नेम्स में आप ई एन एस डोमेन नेम्स पूछ रहे हो, पट्टू डॉट ईथ। आई थिंक पोटेंशियल है, but it is very very difficult to say it today, right? ये वही बात है कि आप uh, 1980 में मुंबई में कहीं पे आप जगह खरीद रहे थे, राइट? सब लोग बोल रहे थे यहाँ कौन रहेगा, इतनी दूर, यहाँ वहाँ, मतलब मुंबई के आउटर पे पकड़ लो, जो आज पूरा मुंबई इंक्लूडेड होगा जिसमें, राइट? अरे ये गांव में कौन जाएगा, यहाँ तो इतना क्या है, जंगल लग रखा है, जंगल में थोड़ी कोई आएगा, यहाँ क्यों तू जगह ले रहा है, दो रुपये के भाव में जगह ले ली, आज वो करोड़ों करोड़ों रुपए की है, right? So the same thing, but ऐसा भी हुआ है कि लोगों ने आउटर पे जगह ली और वो एरिया ही डेवलप नहीं हुआ। So it is like the same the same thing. It ये चीज़ें जो हैं बहुत अच्छा भी कर सकती हैं, बहुत बुरा भी कर सकते हैं। हिस्टोरिकली जिन्होंने डॉट कॉम डोमेन नेम्स लिए थे smartly, they they have made a lot of money. But again ये थोड़ा स्पेकुलेशन में भी एक टॉप स्पेकुलेशन, ऊपर वाला स्पेकुलेशन आ जाता है। आ, ये रीज़न की वजह से मैं बहुत सारे डोमेन नेम्स इकट्ठे नहीं करता हूँ, मेरे पास थोड़े बहुत हैं, बट ई एन एस वाले नहीं हैं, मैं डॉट कॉम वाले ही इकट्ठे किए हैं। बाकी देखते हैं, right? Blockchain course India type of domain names is what I I I have. Shrikant पूछते हैं कि लिक्विडेटेड पैसा कहाँ जाता है? <laughs> एक्सचेंज के पास, उनके जेब में। आ, सपन पटेल पूछते हैं, आ, पहली बात उन्होंने सेकंड क्वेश्चन लास्ट टाइम भी पूछा था कि प्राइस टारगेट क्या है इथीरियम मर्ज का, मैंने ये क्वेश्चन लिया नहीं, आज भी नहीं लूँगा, क्योंकि प्राइस टारगेट, पहली बात मैं भविष्यवाणी में क्लास थर्ड फेल हूँ, एंड आई डोंट थिंक आपने भी भविष्यवाणी की क्लास ट्वेल्व पास की है, पीएचडी बीएससी वगैरह तो छोड़ ही दो, तो वो हम प्राइस टारगेट्स पे तुक्के लगाना का तो कोई फ़ायदा नहीं है, राइट? मैं आपको बोल दूँ इतना जाएगा और फिर वो नहीं गया, फिर क्या करोगे आप, राइट? तो वो एक इंपॉर्टेंट चीज़। Again second thing is Ben DAO का क्या होगा, बेन डाओ वाला पूरा सिचुएशन। सो उसमें मैं एक बहुत अच्छी चीज़ बताता हूँ, क्रिप्टो इंडिया चैनल पे आई थिंक आज ही वीडियो बना है, राइट, या कल बना है, सही है, check it out, check that video out. I think आज सुबह ही आया है। Is going to be very much in detail, so definitely वो वाला वीडियो आप चेकआउट करो, आपका आंसर बहुत अच्छे से हो। आदित्य सिंह पूछते हैं, बहुत ही इंटरेस्टिंग क्वेश्चन लगा मुझे बाय द वे आदित्य भाई का। वो पूछते हैं कि यूएफटी, मीर जैसे कॉइन में इन्वेस्ट करना सही है जो एक बार में अच्छा पंप दे देते हैं, या सोलाना, मैटिक, ईथ जो थोड़ा धीरे धीरे पंप करते हैं। सो फर्स्ट ऑफ ऑल हमें देखना है ऑल्टरनेट क्या है अपने पास। अपने पास क्रिप्टो है और अपने पास स्टॉक्स, म्यूचुअल फंड्स, ये सारी चीज़ें हैं। स्टॉक्स, म्यूचुअल फंड जो हैं वो साल का 12 से 15-16 परसेंट ऑन एन एवरेज आपको एवरी ईयर तीन सौ पैंसठ दिन का दे देते हैं। बट ये एवरेज है, तो कुछ साल होंगे जिसमें नेगेटिव रिटर्न होगा, कुछ साल होंगे जिसमें बहुत ही अच्छा रिटर्न होगा। सो एवरेज 12-15 परसेंट अपन को मिल जाता है। उसके पैरेलल में हम देखते हैं फिर बिटकॉइन पे जो साल का 50-60 परसेंट, सौ परसेंट भी रिटर्न अपने को दे देता है। इथीरियम पे जो और ज़्यादा देता आया है हिस्टोरिकली, बट बेयर मार्केट्स में वाट लगती ही लगती है दोनों तरफ, स्टॉक्स में भी इसमें भी।
फिर आते हैं ऑल्ट कॉइन्स जो अप डाउन बहुत ज़्यादा देते हैं बट उनमें रिस्क ज़्यादा होता है। तो आपको अब ये देखना है कि आप अपने पोर्टफोलियो का कितना परसेंट रिस्क करना चाहते हो। तो मान लो आप अपने पोर्टफोलियो में से, आपका पोर्टफोलियो सौ रुपये का है, उसमें से आप बोलते हो दस रुपये मैं इतना रिस्क करना चाहता हूँ कि ये दस अगर जीरो हो जाए मेरे को कोई प्रॉब्लम नहीं है, बट अगर अपसाइड हो तो हंड्रेड एक्स की हो, यानी कि मेरा दस रुपये हज़ार हो जाए और मेरा जो सौ रुपये का पोर्टफोलियो था वो टेन एक्स हो जाए, right. So that thinking process वो है, वो आपको यहाँ पे देखना पड़ेगा। फिर आप बोलोगे चलो मैंने दस रुपये तो बहुत हाई रिस्क में डाल दिए और दस रुपये में मीडियम रिस्क में डालता हूँ कि अप डाउन में पचास एक्स हो जाए बट डाउन में ना जीरो ना हो, राइट। जो ऐसा नब्बे परसेंट गिर जाएगा ठीक है मेरे को चल जाएगा, मैं थोड़ा होल्ड कर लेगा क्योंकि मेरा पूरा का पूरा जो पोर्टफोलियो है वो मैनेज हो जाएगा, राइट। अगर मान लो मेरा वो जो पहले वाला दस रुपया था वो जीरो हो गया, अब मेरा पोर्टफोलियो रह गया नब्बे रुपये का, मेरा पोर्टफोलियो दस परसेंट डाउन है। दूसरे दस वाले में से मेरा पोर्टफोलियो वो दस का पाँच रुपये ही रह गया, सिर्फ पचास परसेंट गिर गया, तो मेरा पोर्टफोलियो पंद्रह रुपये डाउन है, यानी कि पंद्रह परसेंट डाउन है। Am I okay with that? क्यों होऊंगा मैं ओके? क्योंकि मेरे पोर्टफोलियो में बिटकॉइन भी होगा, इथीरियम भी होगा, जो कि मुझे ये पंद्रह परसेंट नुकसान जो हुआ है वो कवर कर सकते हैं। So it is not about either और, it is about risk versus reward. आप आपके पोर्टफोलियो का क्या रखना चाहते हैं, चाहे क्रिप्टो हो, चाहे स्टॉक्स हो, चाहे म्यूचुअल फंड्स हो, राइट। ये चीज़ आपको देखना पड़ेगा यहाँ पे। By the way, YouTube videos से फाइनेंशियल एडवाइस लेना पाप है, घनघोर पाप है, right. So not a financial adviser. अपना पोर्टफोलियो का रिस्क वर्सेस रिवॉर्ड सिर्फ आप बता सकते हो। आप एक कमेंट में अगर यूट्यूबर को पूछोगे क्या करूं, क्या एलोकेशन रखूं, is going to be a mistake, क्योंकि उसको नहीं पता आपकी इनकम कितनी है, सेविंग कितनी है, इमरजेंसी फंड कितना है, स्टॉक्स में कितना लगाते हो, म्यूचुअल फंड में कितना लगाते हो, एफडी कितने की है, सोना है या नहीं है, रियल एस्टेट है या नहीं है, बीवी बच्चे हैं कि नहीं है, पेरेंट्स आप पे डिपेंडेंट है या नहीं है, राइट। तो यूट्यूब कमेंट्स से इस तरह का एलोकेशन एडवाइस लेना is going to be very risky. K dot B T C पूछते हैं कि मैंने डीटो में, यानी कि डेल्टा एक्सचेंज का जो टोकन है उसमें good amount of money plan किया है, आप बात कर सकते हो। Delta exchange I think is a good exchange, I don't think it is a bad exchange, but risk आप अभी देख ही रहे हो, बड़े बड़े एक्सचेंजेस फेल हो रहे हैं, पहली बात। दूसरा, मैं पर्सनली एक्सचेंज टोकन से बहुत दूर हूँ। एक्सचेंज टोकन में एफ टी एक्स का एफ टी टी, कुकॉइन का K C S I think are good, but वहाँ पे भी रिस्क है। F T X I think does fine. Now काफ़ी लोगों को लगता है बी एन बी जो टोकन है वो बाइनेंस एक्सचेंज का टोकन है। No no no, Binance smart chain and Binance exchange दोनों अलग चीज़ें हैं, प्लीज़ इस चीज़ को आप ध्यान में रखें, सेम नहीं है। सो, अगर हम एक्सचेंज टोकन की बात करें तो हम एफ टी एक्स वगैरह के टोकन की बात करें, आई थिंक पोटेंशियल है वहाँ पे। आई डोंट थिंक यहाँ इतना पोटेंशियल आपको मिलेगा जितना बाकी जगहों पे मिलेगा, बाकी कॉइन्स में मिलेगा, क्योंकि हम अपॉर्चुनिटी कॉस्ट को वेरी कर रहे हैं। ऐसा ही मैंने नोटिस किया कि और एक्सचेंज टोकन में बहुत लोगों ने पैसा लगाया, मेरे हिसाब से नहीं करो। दूसरी बात, इसमें मैं आपको एक ऑप्शन दूं तो मैं आपको बताता हूं, एमबीए के टाइम पे भी आई थिंक शायद बीबीए में भी पढ़ाते होंगे, पेस्टल एनालिसिस बोलते हैं, P E S T L E। आप गूगल करें पेस्टल एनालिसिस, आप समझेंगे। उसमें पी से आता है पॉलिटिकल इश्यूज, etcetera. फिर लास्ट में आता है regulation related issues, right. Now Indian ecosystem is going to face a problem and can face a problem, potentially एक प्रॉब्लम फेस करेगा क्योंकि आपको इंडियन गवर्नमेंट का स्टांस अभी पता है। तो वहां पे investing a good amount of money in Indian ecosystem थोड़ा सा एक रिस्की बिजनेस मूव हो सकता है। तो वो चीज़ का आपको यहाँ पे ध्यान देना है कि आप उसको कैसे मेजर कर रहे हैं, उस रिस्क को, उसको कैसे मिटिगेट कर रहे हैं, राइट। अगर आप सही में बोलते हो नहीं नहीं मैंने मेरा सारा रिसर्च कर लिया, मेरे को पता है वो जो भी एक्सचेंज का टोकन है, चाहे डेल्टा है चाहे बिट बी एन एस है चाहे कोई भी है, बहुत अच्छा करेगा, मेरे को पता है, मैंने सारा रिसर्च कर लिया है, फाइन। पर आप उस रिस्क को मिटिगेट कैसे कर रहे हो, आप उसके अगेंस्ट हेज कर रहे हो या नहीं कर रहे हो। इट इज़ वेरी इंपॉर्टेंट कि इस तरह की मार्केट में, इस तरह के रेगुलेशन स्टैंड पॉइंट में हेजिंग के बारे में भी आप यहाँ पे सोचें। So very very important I think. Alright, moving on. Madhur यहाँ पे पूछते हैं कि शिब कभी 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 ना कभी एक रुपए पहुंच सकता है, इतने अप डाउन के बाद भी टॉप लिस्ट में है वगैरह वगैरह। सो, एक चीज़ यहाँ पे हम आ, खोल लेते हैं, मैं आपको एक चीज़ दिखाता हूँ बहुत सही। तो क्रिप्टो करेंसी में अगर हम बात करें यहाँ पे, तो मार्केट कैप क्रिप्टो करेंसी की वन ट्रिलियन डॉलर्स है यहाँ पे। बिटकॉइन है, ये रुपए में क्यों है, तो यूएस डॉलर में मूव कर लेते हैं ताकि कैलकुलेशन थोड़ी ईजी हो जाएगी। या तो बिटकॉइन की मार्केट कैप है 400 billion dollars with a B. यहाँ पे अगर मैं शिबा इनू ढूंढूं तो let me open Shiba Inu. एक बहुत ही ईजी तरीका है पता करने का कि कैसे कौन सी चीज़ कहाँ पहुंचेगी। तो शिब एक रुपया पहुंचने के लिए, अभी देखो शिब की सर्कुलेटिंग सप्लाई कितनी है, आप यहाँ देखो पाँच, हम साढ़े पाँच ट्रिलियन की बात कर रहे हैं। अगर शिब एक रुपया पहुंचता है तो शिब की जो मार्केट कैप है वो आज पूरी क्रिप्टो की मार्केट कैप की पांच गुना होनी पड़ेगी। पूरी क्रिप्टो की मार्केट कैप, पूरे वर्ल्ड में जितने क्रिप्टोज हैं बिटकॉइन वगैरह इंक्लूडेड, उनको पकड़ो, उनको पांच गुना कर दो, उतना शिबा इनू को बड़ा होना पड़ेगा एक रुपया पहुंचने के लिए। तो जो लोग लाखों रुपए लगा रहे हैं, अनफॉर्चुनेट सिचुएशन है कि लोग लाखों रुपए लगा रहे हैं ऐसे कॉइन्स में, मैंने नोटिस किया है लगा रहे हैं ऑन द होप्स कि वो एक रुपया पहुंच जाएगा और हम करोड़पति बन जाएंगे। पहली बात वो ये नहीं सोच रहे, वन। फिर मुझे ऐसे भी लोगों ने कमेंट किया, अबे अगर उसने उन्होंने बर्न कर दिया तो ठीक है, पाँच ट्रिलियन टोकन है, कितना बर्न करेंगे वो, चार ट्रिलियन बर्न कर देंगे, चलो बोला चार ट्रिलियन टोकन बर्न कर दिया। पहली बात वो कहाँ से लाएंगे बर्न करने के लिए, यूजर्स अपना टोकन गिव अप करेंगे?
बायबैक ही करना पड़ेगा, बायबैक करके बर्न करना पड़ेगा। बायबैक का पैसा कहाँ से लाएंगे ये लोग, राइट? तो बायबैक नहीं करेंगे तो यूजर्स क्या बोलेंगे, चलो हम खुद से हमारी अपनी विलिंगनेस से बर्न करते हैं, डोनेट करते हैं टेक्निकली, राइट? मान लो उन्होंने चार ट्रिलियन भी बर्न कर दिए, यानी कि अपनी पूरी सप्लाई का अस्सी परसेंट भी उन्होंने बर्न कर दिया, तो भी शिब का मार्केट कैप आज पूरे क्रिप्टो के मार्केट कैप जितना होना पड़ेगा, one trillion. How will it work? तो शिबा इनू जो लोग बोलते हैं एक रुपया जाएगा, वो ये चीज़ नहीं सोच रहे हैं, वो यहाँ फंसे हैं कि यार ये एक रुपया चला गया तो मेरी ज़िंदगी कितनी बेटर हो जाएगी। That is called a mistake, right? बहुत बड़ी गलती है इस तरह की चीज़ें सोचना बिना किसी तरह के रिसर्च के। तो आप टोटल सर्कुलेटिंग सप्लाई या मैक्स सप्लाई की तरफ ध्यान दें एंड आप कैलकुलेट कर सकते हैं कि उसका इतना प्राइस जाएगा तो इतनी मार्केट कैप बनेगी। क्या इतनी मार्केट कैप पॉसिबल है, वो भी शिबा इनू जैसी चीज़ में जिसका कोई घंटा अभी तक यूज़ केस है, to be honest, pardon my language, sorry, but बहुत इरिटेटिंग हो जाता है जब लोग बोलते हैं यार मेरा को मेरे को इसने ज़बरदस्ती शिबा में करवा दिया या ऐसा हो गया या वैसा हो गया, एंड लोगों का लॉस होता है, बहुत दुख होता है ये सुन के, बहुत दुख होता है वो Twitter डीएम्स पढ़ के कि ऐसे शिट कॉइन्स में लोग अपना घर वर बेच के पैसा लगा रहे हैं। तो वो एक इमोशनल टॉपिक है मेरे लिए personally, because this is ridiculous. ये पूरे क्रिप्टो का नाम खराब करता है ये चीज़। एंड इस तरह का इस तरह का सोच जो बहुत सारे यूट्यूबर्स भी प्रमोट कर रहे हैं, it's ridiculous. Saurabh, not related to crypto, but मेरा क्या ओपिनियन है कि हम डबल अमाउंट ऑफ मनी देते हैं कार्स के लिए, जबकि बाहर एंट्री लेवल मर्सिडीज़ और वगैरह चालीस लाख की खरीद सकते हैं। तो पहली बात, इंडिया में भी चालीस लाख की रेंज में आ जाती है नई वाली, बट थोड़ा up down of course, but I get your point. आप बात कर रहे हैं यहाँ पे ड्यूटी की। सो, हर कंट्री का अलग रूल होता है, कुछ कस्टम ड्यूटीज़ होती हैं to promote certain kind of trade. So अगर इंडिया चाहता है कि इंडिया या रादर इंडिया में कॉटन, मान लो कॉटन की कमी है एंड कॉटन ट्रेडिंग होनी है, कॉटन का इंपोर्ट आना है, तो इंडिया चाहता है कि इंडिया को कॉटन मिले ज़्यादा, तो वहाँ पे उस टाइम पे वो ड्यूटी एडजस्ट की जाती है एंड कुछ बोनसेस, कुछ सब्सिडीज़ वहाँ पे दी जाती हैं कॉटन इंपोर्ट के लिए, एंड वहाँ पे कस्टम्स की ड्यूटी से चेंज किया जाता है। So that will depend item to item, government का प्लान टू गवर्नमेंट का plan, from what I know. तो वो चीज़ पे आपको ध्यान देना है। आई थिंक अगर आप यही, if I am not wrong, Malaysia, Thailand ये साइड पे भी चले जाओ एंड आप, या इन इनफैक्ट अगर आप नेपाल जाओ एंड आप वही कार ऑर्डर करने की कोशिश करो जो इंडिया में अपन को मिलती है, you will pay much more, much much more in Nepal than you pay in India also. तो वो हर कंट्री का अलग है और होता है। कुछ कंट्री में कोई चीज़ महंगी होती है, कुछ कंट्री में कोई चीज़ महंगी होती है। We can't do much about it.
Do I like it? Of course not. कौन ज़्यादा पे करना चाहता है, कौन चालीस परसेंट एक्स्ट्रा रुपया देना चाहता है? कोई भी नहीं देना चाहता। बट अब क्या कर सकते हैं, राइट? टैक्सेस एंड ये सारी चीज़ों में अभी बहुत काम बाकी है जो आने वाले सालों में होपफुली हमको देखने को मिले। टैक्स पेनिट्रेशन में भी बहुत काम बाकी है जो होपफुली आने वाले सालों में हमें देखने को मिले, बिकॉज अभी करंटली वन परसेंट के आसपास लोग हैं जो एक्चुअली टैक्स दे रहे हैं और उन्हीं के ऊपर और ज़्यादा टैक्स लगाया जा रहा है। तो let's see how things pan out. Lost tail पूछते हैं, कौन से चेन में अपना इथीरियम और बिटकॉइन रखें, क्या new chain are safe to keep funds? The answer is no. नए चेन्स बिल्कुल भी सेफ नहीं होंगे क्योंकि नए चेन्स का मार्केट कैप लो है, उनको हैक करना ईजी है, स्मार्ट कॉन्ट्रैक्ट्स उतने टाइम टेस्टेड नहीं है जैसे इथीरियम और बिटकॉइन के हैं। तो इथीरियम को ईआरसी में ही रखें मेरे ओपिनियन में, बिटकॉइन को आप बिटकॉइन चेन पे ही रखें। Please don't go for wrapped ether, wrapped bitcoin, I think बहुत ही ज़्यादा रिस्की है। Even if you are talking about a chain such as Polygon chain या बाइनेंस चेन जो रिलेटिवली स्ट्रॉन्ग कंटेंडर्स हैं of being a safe chain, I think ETH ETH में रहना चाहिए, बीटीसी बीटीसी में रहना चाहिए। आप बीएनबी को चाहे मूव अराउंड कर लो, बाकी ऑल्ट कॉइन्स को मूव अराउंड कर लो अलग अलग चेन्स में, I think, but ETH ETH और बीटीसी बीटीसी रहना चाहिए। माइकल सेलर पूछते हैं कि मेरा सवाल टैक्स से रिलेटेड है, अगर हम क्रिप्टो होल्ड करें और दूसरे इंटरनेशनल एक्सचेंज पे, बट मैं गल्फ कंट्री में रहता हूँ पर मेरा अकाउंट दोनों तरफ का है, तो इंडिया से मैं जब पैसा भेजूंगा तो क्या टैक्स लगेगा? सो लेट मी, मैं जो समझाऊँ इस क्वेश्चन में आपको एक चीज़ बोलना चाहता हूँ, यहाँ पे ना टैक्स रेजिडेंसी प्ले हो सकती है पहली बात। सो uh, इंडिया से जब आप बाहर जाते हो एंड आप बाहर के रेजिडेंट बन जाते हो तो आपका इंडिया का बैंक अकाउंट वो एनआरओ वगैरह एनआरई अकाउंट्स होते हैं, उसमें ट्रांस उसमें चेंज होता है। It is not the same as having normal bank account जैसे अपन लोगों के पास इंडिया में रहते हुए होता है, वो अलग बैंक अकाउंट हो जाता है, उसके अंदर अलग लॉज आते हैं, अलग रूल्स अप्लाई होते हैं, राइट। एंड अगर आप टैक्स रेजिडेंट नहीं हो इंडिया के एंड आप दुबई में टैक्स रेजिडेंट हो एंड आप वहाँ टैक्स दे रहे हो, तो there are going to be different rules जो आपको अप्लाई होते हैं। बट अगर आप इंडिया से पैसा इन आउट कर रहे हो, वो N R O N R E accounts के रूल्स अलग हैं। इसका बेस्ट बेस्ट अगर मैं आपको एडवाइस दूं तो एक सीए से बात कर लो। अगर आप एक्चुअली ऐसा कर रहे हो तो एक सीए से बात कर लें, उनको एक घंटे का कंसल्टेशन का डेढ़ दो हज़ार रुपये दें। सिर्फ कंसल्टेशन की बात कर रहा हूँ, टैक्स फाइलिंग की नहीं बात कर रहा हूँ। This one one and half two thousand rupees आपको इतनी क्लैरिटी दे देगा कि आपके आगे का सारा प्लानिंग आपको पता लग जाएगा, आपके फ्यूचर में क्या करना है। अगर आप ये मॉडल करना चाहते हो कि आप बाहर जा रहे हो, बाहर रहते हो, बट आपका इंडिया में भी अकाउंट है, तो आप दोनों तरफ से पैसा इन आउट कर रहे हो फॉर क्रिप्टो और फॉर वट एवर, राइट, वो आपको ये बहुत बेटर समझा पाएंगे then a YouTuber, specially a YouTuber जो सीए खुद नहीं है।
मिस्टर हॉपी पूछते हैं कि भाई Blockchain में जॉब करनी है, बीसीए के बाद कोई अपॉर्चुनिटी है, कहाँ अप्लाई करना पड़ेगा एज अ डेवलपर, क्वालिफिकेशन क्या चाहिए और रेलेवल कर सकते हो। पहली बात, इस पर एक डेडिकेटेड वीडियो फाइनेंशियल फंडा चैनल पे आ जाएगा। आई विल ट्राई कि मैं आने वाले कुछ दिनों में वो बना सकूं। Second thing, I think BCA के बाद अपॉर्चुनिटी है, डजेंट मैटर, क्योंकि आपको Blockchain डेवलपर बनना है तो आपको जावास्क्रिप्ट आनी चाहिए पहली बात, आपको सॉलिडिटी आनी चाहिए, सॉलिडिटी के सिक्योरिटी सिस्टम्स आने चाहिए, आपको डेटा स्ट्रक्चर्स आता हो ना आता हो स्टिल वेरीज बिकॉज Blockchain है तो थोड़ा सा सिस्टम अलग है, but it is going to be a plus. Qualification की अगर बात करें guys, as a blockchain developer आपका काम देखा जाएगा मेनली मेनली, सो वो चीज़ बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। तो आप साइड प्रोजेक्ट खुद का सैम्पल के लिए क्या कर सकते हैं, अपना गिटहब रिपोजिटरी में आप क्या-क्या चीज़ें ऐड कर सकते हैं वो आप पे डिपेंड करेगा। रीलेवल पे Blockchain का कोई लेना देना नहीं है फ्रॉम व्हाट आई नो। मैं मुझे रेलेवल के बारे में ज़्यादा पता नहीं, but I know for a sure shot कि रेलेवल पे ज़्यादा इन्फॉर्मेशन नहीं है। अगर आप सही में क्वालिफिकेशन कोई लेना चाहते हैं, सॉफ्टवेयर डेवलपमेंट साइड आप बूट कैंप वगैरह कुछ करना चाहते हैं, तो स्केलर एकेडमी मुझे काफ़ी वेल रिकमेंडेड है मेरे जान पहचान वालों से। स्केलर एकेडमी का प्रोग्राम आप चेकआउट कर सकते हैं, थोड़ा महंगा है बट चेकआउट कर सकते हैं। पैरेलल में अगर आप थोड़ा सस्ता करना चाहते हैं तो मेटा वालों का फ्रंट एंड डेवलपमेंट प्रोग्राम है या बैक एंड डेवलपमेंट प्रोग्राम है कोर्सेरा पे, आप वो चेकआउट कर सकते हैं। या slash you can check out Coursera and वहाँ पे Blockchain डेवलपमेंट के और भी सर्टिफिकेट्स हैं जो आप एक्सप्लोर कर सकते हैं। मेरे हिसाब से वो थोड़ा सा बेटर आपको क्वालिफिकेशन साइड से आपको इन्फॉर्मेशन सिखा देंगे। क्वालिफिकेशन में यूनिवर्सिटीज़ ने कोर्सेज निकाले हैं वो सारी चीज़ें, बट वेब थ्री एक इंटरनेशनल सिस्टम है, तो अगर आपको खुद को Blockchain डेवलपमेंट आता है आप जॉब ढूंढ सकते हो, आपको मिल जाएगी। लिंक्डइन प्रोफाइल अच्छी रखना, बहुत सारे लोग बोलते हैं यार अब तो कर लिया अभी भी नहीं मिल रही। लिंक्डइन प्रोफाइल अच्छी रखो, अपना गिटहब प्रोफाइल अच्छा रखो, अच्छे से अप्लाई करो, अपना रिज्यूमे बहुत ही अच्छा दिखने वाला, बहुत ही अच्छे से सारी चीज़ें उसमें रखो। साइड प्रोजेक्ट्स बना लो यार, खुद का एक कॉइन बना लो सैंपल के लिए, या कॉइन से बेटर कुछ ऐसा बना लो जहाँ पे वेब थ्री ऑथ आप यूज़ कर रहे हो, यानी कि यूज़र आए किसी तरह से अपना वॉलेट कनेक्ट करे, फिर वो वॉलेट को आप ट्रांजैक्शन पास करते हो किसी तरह का। ये तरह की जो चीज़ें हैं, ये तरह के कॉन्ट्रैक्ट्स अगर आप बना लोगे तो वो एक अच्छा smart, smart as in not smart contract वाला, बट स्मार्ट एक, एक दिमाग से तेज प्रोजेक्ट हो सकता है, बिकॉज आप एक रियल वर्ल्ड प्रॉब्लम सॉल्व कर रहे हो, तो जिन लोगों को आप अपनी एप्लीकेशन भेजोगे उनको भी पता लग जाएगा कि हाँ आप अच्छा कर रहे हो। दूसरी चीज़, बहुत सारे लोग इंटर्नशिप्स नहीं ढूंढते, डायरेक्ट नौकरी ढूंढते हैं। पाँच लाख की नौकरी चाहिए, मैंने अब डेवलपमेंट सीख रही है। नो नो नो, आप फ्रेशर हो, पहले इंटर्नशिप लो, समझ लो, तीन महीना इंटर्नशिप करो, छः महीना इंटर्नशिप करो, उसके बाद you will get better opportunities in a job. One. दूसरा, अगर आपको नहीं पता लग रहा है कहाँ से स्टार्ट करना है, एनजीओज से भी आप स्टार्ट कर सकते हो, पता कर सकते हो कि कोई एनजीओज हैं, कोई ऐसी फाउंडेशन है क्रिप्टो वाली जो ओपन सोर्स डेवलपमेंट पे काम करती है, बिटकॉइन है, इथीरियम है फाउंडेशन, वहाँ पे आपको बहुत सारी चीज़ें मिल जाएंगी। चेन लिंक पे आप देख सकते हो, क्योंकि ये सारे कॉन्ट्रैक्ट जो हैं ये ऑनलाइन public है। Look at what you can do to show कि आपको Blockchain डेवलपमेंट आता है। आपका सर्टिफिकेट या आपका मुंह बोला वचन नोबडी केयर्स अबाउट। आपको दिखाना पड़ेगा कि आपको डेवलपमेंट आता है, आपको दिखाना पड़ेगा कि बाकी लोग आपको हायर करना चाहते हैं। इसलिए internship is a great way. अगर आप करियर चेंज भी करना चाहते हैं, इंटर्नशिप बहुत ही अच्छा तरीका होता है ये करने का। और बहुत सारे लोग इंटर्नशिप्स, एनजीओज ये सब में करते ही नहीं है, क्योंकि उनको लगता है अबे मैंने तो कर लिया, अब मेरे को आज ही पैसा मिलना चाहिए पाँच लाख, नहीं तो मैं नहीं कुछ करूँगा, फ्री में तो कुछ नहीं करूँगा, सस्ते में भी कुछ नहीं करूँगा। That is not possible, specially अगर आप नया करियर स्टार्ट कर रहे हैं। किसी का भी करियर ऐसा ही स्टार्ट होता है। मैंने खुद फ्री क्लाइंट से स्टार्ट किया है। और ये क्वेश्चन रिपीट हो गया, my bad. Moving on, crypto DJ, मैं अभी Blockchain डेवलपमेंट सीख रहा हूँ पर यूट्यूब पे क्रिप्टो की वीडियो बना सकता हूँ क्या? आपको मेरे को पूछने की जरूरत नहीं है, राइट? आप बनाना चाहते हैं आप बिंदास बनाएं, राइट? अभी क्रिप्टो में आप क्या बनाओगे आपके ऊपर है। आप ट्रेडिंग बनाना चाहते हो, आपको टीए आता है, अच्छा आता है, आप यूजर्स को कुछ वैल्यू दे सकते हो। Specially you can make sure कि आप अच्छा कंटेंट दे रहे हो सो that users का फालतू लॉस ना हो। यस, लोगों को पसंद ही आएगा वो, राइट? अगर आप Blockchain डेवलपमेंट सिखाना चाहते हो, I think बहुत ही अच्छा फील्ड है, बहुत कम लोग ये कर रहे हैं। Blockchain डेवलपमेंट वाली साइड से कोई भी ज़्यादा लोग सिखा नहीं रहे हैं। आपका ऑडियंस साइज ज़रूर कम होगा, आपको लाखों लाखों लोग फॉलो नहीं करेंगे क्योंकि आप डेवलपमेंट सिखा रहे हो, बट आपको हज़ारों लोग फॉलो करेंगे और वो हज़ारों लोग में आपका बहुत अच्छा करियर पोटेंशियल बन जाता है। You need only one right person watching your videos. तो मेरे हिसाब से डेफिनेटली why not. और इस फील्ड में वैसे भी हमको अच्छे कंटेंट क्रिएटर्स की जो डेप्थ समझते हैं Blockchain का, उनकी ज़रूरत है। Moving on to YouTube comments, right? Fundamentally good projects कौन से मार्केटेड प्रॉपरली नहीं है। I think Ethereum, but Ethereum को ज़रूरत नहीं है, but I think Polygon is another one जिसको ज़्यादा मार्केट नहीं किया जाता। I think B N B as a coin has a lot of potential, not much marketing done. I think Cardano side से भी ज़्यादा चीज़ें नहीं की जाती, हालांकि कार्डानो के पास अभी प्रोडक्ट नहीं है और बहुत स्लो चल रहे हैं, वो थोड़ा सा डिसअपॉइंटिंग है। बट then उसके अलावा और भी हैं जो फ्रस्ट्रेटिंग तरीके से मार्केटिंग करते हैं कभी कभी। अनफॉर्चुनेटली कुछ टीम्स के साथ मैं किसी ना किसी तरह की कॉन्वर्सेशन में हूँ तो मैं नाम नहीं ले सकता, बट मैंने उन टीम्स को बताया है बहुत ओपनली कि भाई आप लोग थोड़ा मार्केटिंग में ना फोकस कर लो। अनफॉर्चुनेटली इतना ही बता पाऊंगा इस क्वेश्चन के बारे में। एक्सक्यूज मी, या खांसी अभी भी है बाय the way, महीने से ऊपर हो गया। तो बाय the way जिन लोगों को नहीं पता, पिछले कुछ दिनों में दो तीन वीडियोस जो मिस हुए हैं हैड टू do with मैं चेस्ट एक्सरे के लिए जाना पड़ा था मुझे। <clears throat> अपेरेंटली कोई एलर्जी हो गई है कोविड के बाद से। So moving on, I D D I बोलते हैं कि how to diversify my portfolio. हालांकि ऑलरेडी स्प्रेड ओवर है बीस तीस कॉइन्स में, आ, अगर ये क्या बहुत सारे हैं। सो।
ये पूरा का पूरा गाइस स्पेकुलेशन है, क्रिप्टो स्पेकुलेशन है, स्टॉक मार्केट में स्पेकुलेशन है। तो अगर आप किसी भी एसेट पे स्पेकुलेट कर रहे हो और अपना रिसर्च करके आप रिस्क कम कर रहे हो, with that being said diversification is important, but diversification इतनी नहीं होनी चाहिए कि मान लो को, कोई कॉइन बढ़ा या कोई स्टॉक बहुत ही बढ़ा पर आपके पोर्टफोलियो में कतई असर नहीं पड़ा। मतलब इतना छोटा नहीं होना चाहिए, बट इतना बड़ा नहीं होना चाहिए कि अगर वो बाय चांस ख़त्म हो गया या कुछ प्रॉब्लम आ गई तो आपका पोर्टफोलियो ही खत्म हो गया, आप मार्केट से ही आउट हो गए, राइट। तो ये दोनों चीज़ों को आपको यहाँ पे बैलेंस करना पड़ेगा। Now twenty thirty coins is not a good idea अगर आपका पोर्टफोलियो दो तीन हज़ार रुपये का, अगर आपका पोर्टफोलियो दो तीन हज़ार रुपये का है देन आप पाँच सात कॉइन से ज़्यादा नहीं करो, पाँच कॉइन्स भी ज़्यादा बोल रहा हूँ मैं आई थिंक, राइट। सो अगर आपका पोर्टफोलियो बड़ा है, बहुत ही बड़ा है, then maybe twenty thirty coins makes sense. Then Raj पूछते हैं क्वेश्चन वन कि हाविंग के बाद एक साल के बाद बिटकॉइन दो हज़ार चौबीस में हाविंग आएगी, उसके एक साल के बाद प्राइस कहाँ होगा? I don't know to be honest, I really don't know. अब बिटकॉइन में एनर्जी कंजम्पशन है, इथीरियम जिसका एक सोल्यूशन दे रहा है, अब क्या इथीरियम बिटकॉइन मार्केट कैप को ओवरटेक कर सकता है? आई थिंक पोटेंशियल है। आई थिंक इथीरियम जब प्रूफ ऑफ स्टेक पे मूव होगा तो बहुत सारे यूएस के इंस्टीट्यूशनल इन्वेस्टर्स हैं जो एनवायरमेंटल लॉज की वजह से बिटकॉइन में इन्वेस्ट नहीं कर पाए हैं, एंड बिकॉज इथीरियम के जो हैं टोकनॉमिक्स चेंज हो जाते हैं, इथीरियम ऑलमोस्ट डिफ्लेशनरी बन जाता है, जिसकी वजह से बिटकॉइन में लोग आते हैं। आई थिंक वो एक अट्रैक्टिव चॉइस हो जाएगा बहुत सारे इंस्टीट्यूशंस के लिए आने वाले कुछ सालों में, क्योंकि इथीरियम यूटिलिटी भी देता है, एक इथीरियम वर्चुअल मशीन जिसको हम बोलते हैं, यानी कि Ethereum is a world computer जहाँ पे हम हमारी ऐप्स को बना के पब्लिश कर सकते हैं, decentralised apps that is. I think Ethereum काफ़ी ज़्यादा यूटिलिटी देगा, वो डिफ्लेशनरी हो जाएगा, उसका टोकनॉमिक्स अच्छे हो जाएंगे। So there is a chance, chance बोल रहा हूँ, गारंटी नहीं बोल रहा हूँ, याद रखना, देयर इज अ चांस कि इथीरियम बिटकॉइन से मार्केट कैप में एक अच्छा कम्पीट कर सके। इसका एक टेक्निकल टर्म है जो बहुत सारे यूट्यूबर्स क्लिक बेट वीडियो बनाने में यूज़ भी करते हैं, जिसको बोलते हैं द फ्लिपनिंग। तो द फ्लिपनिंग के ऊपर आपको मेरे चैनल पे भी आने वाले टाइम पे वीडियोस दिख सकते हैं। थंबनेल में भी फ्लिपनिंग होगा, टाइटल में भी फ्लिपनिंग होगा, थोड़ा सा क्लिक बेट होगा, बट होपफुली उस वीडियो में as always I will be able to deliver the best content that I want to, irrespective of कि उसका टाइटल और थंबनेल क्या है। बट आई थिंक थोड़ा सा चांस है ये होने का। अब ये सुन के पैसा मत लगाने चले जाना, ठीक है, not financial advice, please please please. So mister explainer पूछते हैं कि मेरा पोर्टफोलियो सत्तर परसेंट डाउन है, इन्वेस्ट करूं, जीरो जीरो होने का डर है क्योंकि ऑलरेडी ख़त्म हो रहा है, और इन्वेस्ट करूं या क्या करूं, या निकाल लूं और वेट करूं। Unfortunately this this is the thing, ये आपको पहले प्लान होना चाहिए था। अगर आप बिट आपके पोर्टफोलियो में बिटकॉइन है, इथीरियम है, देन कोई टेंशन वाली बात नहीं है लॉन्ग टर्म अगर आप होल्ड कर रहे हो। अगर ऑल्ट कॉइन्स हैं can be very risky, right. इसलिए बोलते हैं एक पोर्टफोलियो एलोकेशन आपको स्ट्रॉन्ग बनानी चाहिए जिसमें एक बड़ा चंक बिटकॉइन इथीरियम के पास हो, राइट। अगर वो है तो आई थिंक आपको ऑलरेडी पता है क्या करना है। बट इसलिए ये जो प्लान है कि मेरा पोर्टफोलियो इतना डाउन चला गया तो मैं क्या करेगा, मेरा पोर्टफोलियो थर्टी परसेंट डाउन चला गया, मैं सिर्फ ऑल्ट कॉइन्स में इन्वेस्टेड हूँ, थर्टी परसेंट गिर गया तो मैं आउट हो जाऊंगा, सात हज़ार रुपया लेके रख लूँगा एंड वेट करूंगा मार्केट के और डाउन जाने का या अप जाने का, फिर आऊँगा। ये प्लान इन्वेस्ट करने से पहले बनता है। अनफॉर्चुनेटली आज आपको क्या करना चाहिए ये मैं आपको नहीं बता सकता, या आपको सोचना पड़ेगा कि आप क्या एग्जीक्यूट कर सकते हो, आपके लिए क्या बेटर है, आप कितना रिस्क ले सकते हो, कितना आपके पास एक्स्ट्रा पैसा है, कितना नहीं है। ये सारी चीज़ें मैटर करती हैं in these kind of things. इसलिए ये तरह के सजेशंस मैं हमेशा बोलता हूँ कि यूट्यूब पे पूछने भी नहीं चाहिए, बहुत रिस्की हो जाते हैं। विच क्रिप्टो, अनारो पूछते हैं which crypto can be a good use in real life and मेरा क्या थिंकिंग है। आई थिंक मैटिक ऑलरेडी काफ़ी अच्छे तरीके से बहुत सारी जगहों पे यूज़ हो रहा है। आई थिंक इथीरियम चेन का use to give degrees is a great use case, क्योंकि इससे फेक डिग्रीज जो हैं वो आउट हो जाएंगी। आई थिंक बहुत ही अच्छा पोटेंशियल है। देन अगर हम बात करें वी चेन की, जो सप्लाई चेन में काफ़ी हेल्प कर रहा है। आई नो चाइना वाला सीन है, I know China main as in Chinese लोगों की तरफ से है, understood all of that fine, but मैं इंडिया चाइना रिलेशन अगर हटा दो, मैं as a as a project बात कर रहा हूँ, ठीक है, we chain as a project, तो वो आई थिंक वो लोग अच्छा कर रहे हैं। आई थिंक चेन लिंक काफ़ी अच्छा कर सकता है, बिकॉज चेन लिंक जैसा जो कॉइन है वो डेटा का ट्रांसमिशन, विच इज़ स्पेशली आज की दुनिया में जहाँ पे ज़्यादा से ज़्यादा काम सॉफ्टवेयर से होता है, ज़्यादा से ज़्यादा काम में डेटा आता है, तो डेटा का जो फ्लो है off chain to on chain, on chain to दूसरा ऑन चेन, ऑन चेन टू वापस ऑफ चेन, वो चेन लिंक काफ़ी अच्छा कर सकता है एंड काफ़ी सारी चीज़ें वो लोग कर भी रहे हैं। आप चेकआउट करना, काफ़ी इंटरेस्टिंग काम चल रहा है। ऑलराइट, जीवन कृष्ण गोपे पूछते हैं uh, मेरा फ्यूचर टारगेट क्या है, एक करोड़, दस करोड़, सौ करोड़, कितना कमाना चाहता हूँ, उसके बाद मैं फाइनेंशियली फ्री हो जाऊँगा, पैसे के पीछे नहीं भागूंगा। दूसरा वो बोलते हैं कि या ऐसा है कि जब तक है जहाँ पैसा कमाएंगे लास्ट डे तक। सो आई थिंक जब तक है जहाँ वाला काम तो मैं चाहूँ भी तो पॉसिबल नहीं है, क्योंकि एक एज के बाद काम नहीं है। जैसे आज मैं पंद्रह पंद्रह घंटे काम कर सकता हूँ, बट जब मैं साठ का हूँ नहीं, जब मैं पचास का हूँ मैं करना भी नहीं चाहूँगा पचास साल का होकर इतना काम, राइट। तो ऑफ कोर्स काफ़ी बड़ा चंक ऑफ जो मेरा आज का अर्निंग्स है वो सेविंग्स और इन्वेस्टिंग में जाएगा, पहली बात। जहाँ तक बात है कोई लिमिट कि यार मैं एक करोड़ बना लूँगा उसके बाद मैं चिल मारता हूँ, I don't have anything in mind at this point personally. I think ये गेस कर पाना थोड़ा सा टफ है, uh, क्योंकि फाइनेंशियली फ्री होने वाले काम को लोग बहुत बार ट्रीट करते हैं कि मैं आज या मैं अगले बीस साल ऐसा काम कर रहा हूँ जो मुझे पसंद नहीं है।
एंड जब मेरे पास इतना पैसा आ जाएगा, मेरे पास एक करोड़ आ जाएगा, मेरे पास दस करोड़ आ जाएगा, उसके बाद मैं वो काम करना बंद कर दूंगा और मुफ्त बैठूंगा बीच पे, अपन मस्त चिल मारेंगे। I am not that kind of person. Fortunately मैं ट्राई कर रहा हूँ कि मैं लाइफ ही ऐसी बनाऊँ या मेरा काम ही ऐसा हो जो मुझे बंद करने का मन ना हो, जो मुझे पसंद है, right. So if if that is true, if this holds true for next ten years, fifteen years, I don't think मेरा ऐसा कोई टारगेट है। हाँ, ये ज़रूर है कि मैं चालीस की एज, अभी मैं ऑलमोस्ट थर्टी हूँ, एंड मैंने इसे ऑलमोस्ट थर्टी मतलब कुछ महीने में तीस पूरा हो जाएगा मेरा। uh, अगले दस साल में मैं इतना बना लूँ कि मुझे जितना मैं आज पुश कर रहा हूँ उतना पुश ना करना पड़े। होपफुली उसका fifty to seventy five percent ही मुझे फिजिकली पुश करना पड़े। अब उसमें हो सकता है कि सिर्फ पैसा बना के इन्वेस्टमेंट रिटर्न नहीं, उसमें ये भी हो सकता है मैं स्मार्ट वर्क एंड सिस्टम्स क्या सेट कर सकता हूँ सो दैट मुझे काम कम करना पड़े बट मुझे रिटर्न अच्छा मिले, राइट। तो वो चीज़ें भी मैं अगले दस साल में बिल्ड करना चाहता हूँ मेरे लिए, सो दैट फैमिली को ज़्यादा टाइम मिल पाए जो नहीं मिल पाता, which is very very important I think. अब from a money perspective of course मैं पैसा बनाना चाहता हूँ, बहुत पैसा बनाना चाहता हूँ, बट दिमाग में कोई ऐसा नहीं है कि यार इतना बनाना ज़रूरी है या इतना ही चाहिए उसके बाद चिल मारेंगे। दानिश खान पूछते हैं कि एक क्रिप्टो फंडामेंटल चैनल कैसे बनाए, please answer. So first of all I think coin bureau वगैरह जैसे चैनल्स हैं जो बहुत ही अच्छा फंडामेंटल्स बताते हैं, तो आप यूज़र्स को उनसे अलग क्या दे सकते हो। नाउ मेरे फंडामेंटल वीडियोस वर्क बिकॉज आप में से बहुत सारे लोग इंग्लिश में उतने अच्छे नहीं हैं अभी जितना रिक्वायर्ड है कॉइन ब्यूरो जैसे वीडियो को समझना, पहली बात। आई डू थिंक आपको इंग्लिश पे प्रैक्टिस करनी चाहिए, करियर में बहुत फ़ायदा होगा। बट कॉइन ब्यूरो के वीडियोस ही ज़्यादा देख के आपको इंग्लिश बेटर आने लगेगी। मैंने ड्रैगन बॉल जी देखकर इंग्लिश सीखी है बाय द वे, अच्छे से बोलना वगैरह। सो, ये एक पहली बात हो गई। तो आप ऐसी ऑडियंस या रादर ऑडियंस में कहाँ पे वैल्यू गैप है, राइट। कॉइन ब्यूरो एक अलग तरह का वीडियो बना रहा है, कोई और कोई अलग तरह का वीडियो बना रहा है। आप यूजर्स को क्या चाहिए फंडामेंटल्स की अगर बात करें, आप उसको डिलीवर कर सकते हो, कैसे एक यूनिक तरीके से डिलीवर कर सकते हो। एंड यूनिक मतलब आपका अपना तरीका यूनिक ही होगा, वो आप कैसे कर सकते हो वो आपको यहाँ पे देखना पड़ेगा, सोचना पड़ेगा और उसके आसपास आपको यहाँ पे काम करना पड़ेगा। मैं यूज़र्स को एक यूनिक तरीके से सोल्यूशन कैसे दूँ, पहली बात। दूसरा, यूट्यूब पे consistency matters a lot, a lot, बहुत ज़्यादा मैटर करता है। सो, वो एक इंपॉर्टेंट पॉइंट आ गया। तीसरा, अगर आप यूट्यूब पे कुछ भी कर रहे हैं, आपका थंबनेल और टाइटल बहुत ही इंपॉर्टेंट है, उस पर फोकस करें। Go for almost clickbait level quality but clickbait ना हो। सो क्लिक बेट का मतलब क्या होता है कि टाइटल थंबनेल में बिल्कुल ही कुछ और है, अंदर ऑपोजिट। मैं यहाँ बात कर रहा हूँ क्रिप्टो के अंदर बात किया, वीडियो आपने खोला तो हम वहाँ पे ड्राइंग कर रहे हैं, that is called clickbait, right. पर अगर मैं बोल रहा हूँ कि क्या शिबा इनू एक रुपया जाएगा question mark in thumbnail, but मैं वीडियो में बात किया हूँ शिबा इनू एक रुपया जाएगा या नहीं जाएगा। That is not clickbait. लोग उसको क्लिक बेट बोल देते हैं बट वो क्लिक बेट नहीं है, वो है लोगों को थोड़ा सा प्रोत्साहन देना, आओ आओ देखो मेरा वीडियो, राइट। एंड जब तक लोग आओ आओ करके देखो मेरा वीडियो पे रिस्पॉन्ड नहीं करेंगे, मेरा चैनल ग्रो नहीं कर सकता, मैं उसको एज अ करियर ऑप्शन नहीं ले सकता, बिकॉज यूट्यूब रन करना घंटों लेता है एंड सालों लगता है। कुछ लोग जल्दी वायरल हो जाते हैं। I have never gone viral by the way. मैं पाँच साल से हूँ यूट्यूब स्पेस में, मैंने छः छः मिलियन सब्सक्राइबर वाले चैनल मैनेज किए हैं, छः छः लाख पाँच पाँच लाख सब्सक्राइबर वाले चैनल मैनेज किए हैं बैक एंड पे, पर मेरा चैनल मैंने कभी खुद ऐसा वायरल वायरल नहीं किया है। पहले बिजनेस मार्केटिंग के वीडियोस बना रहा था because that's what I do. आज भी मेरा करियर मार्केटिंग एंड बिजनेस में ही है, मास्टर्स है मेरे पास इंटरनेशनल बिजनेस में बॉस्टन से, तो मैं वो यूएस का एक्सपीरियंस वो सारी चीज़ें शेयर करता था। देन उसमें मैं फाइनेंस की बात करता था, स्टॉक्स की बात करता था, थोड़ा थोड़ा क्रिप्टो की बात करता था। तो I started moving content towards crypto and that worked, तो मैंने उसको पुश किया। तो टेक्निकली वायरल कुछ नहीं गया मेरा इतने सालों में, आप देख लो, आप चैनल पे आपको पता लग ही जाएगा। So it is very important कि आप वो कमिटमेंट देने को भी तैयार हो। पर्सनल पूछते हैं कि अभी मार्केट डाउन है, बाय ऑर्डर टू के पे ईच ईच करके बारह चौदह फंडामेंटल स्ट्रॉन्ग कॉइन पे लगाएं या छः कॉइन ले लें हंड्रेड हंड्रेड ईच। ये ब्रो वापस मेरा दो तीन क्वेश्चन पहले वाला क्वेश्चन पे जाओ कि आप किस तरह का रिस्क लेना चाहते हो, आपके पोर्टफोलियो में पैसा कितना है, आ, आप कितने अप डाउन सह सकते हो, राइट। क्योंकि अगर आप छः कॉइन लेने वाले हो दैट मीन्स आप ऑल्ट कॉइन्स ले रहे हो, राइट, सिर्फ बिटकॉइन इथीरियम नहीं ले रहे। अगर आप ऑल्ट कॉइन्स ले रहे हो दैट मीन्स आपका expectation of volatility on the down side fundamentally strong, मतलब लेट्स से आप टॉप ट्वेंटी के कॉइन्स पकड़ रहे हो तो टॉप ट्वेंटी के कॉइन्स आज के प्राइस से पचास साठ परसेंट डाउन जा सकते हैं। तो आप ये सोच रहे हो कि आपका पोर्टफोलियो पचास साठ परसेंट डाउन जा सकता है, तो आपको कितना चलेगा वो, राइट, वो डाइवर्सिफिकेशन उसमें कितनी चलेगी। तो ये डिसीजन फाइनली आपसे आएगा, बट आपको सोचने का मैंने थोड़ा सा आइडिया दे दिया कि कैसे आप इसके बारे में सोचें। Alrighty guys, this is the last question. तो लास्ट क्वेश्चन के नाम पे एक लाइक लगा दे। काफ़ी बड़ा वीडियो है by the way, I just noticed. हमें बिटकॉइन में इन्वेस्ट नहीं पर सेविंग्स बिटकॉइन में करनी चाहिए, आपका क्या मानना है? आई थिंक हमें क्रिप्टो में बिटकॉइन होल्ड करना चाहिए। आई थिंक हमें स्टॉक मार्केट में इन्वेस्टिंग करनी चाहिए। स्टॉक मार्केट में invest is also savings for the long run, क्योंकि आप इन्फ्लेशन बीट कर पाते हो। I think real estate is also something that you should explore. I think FDs भी आपको एक्सप्लोर करनी चाहिए। आई थिंक गोल्ड भी आपको एक्सप्लोर करना चाहिए। एक एसेट क्लास से प्यार में नहीं पड़ना चाहिए, ये मेरा मानना है। एंड इसके ऊपर आपका क्या थॉट है आप मुझे नीचे कमेंट बता सकते हैं। दैट्स इट गाइज, ये है आज का QnA session. होप ये वीडियो में आपको आंसर्स मिले होंगे। अगर आपका क्वेश्चन आप नहीं पूछ पाए थे तो अगले हफ्ते में पूछ सकते हैं, बट हो सकता है काफ़ी कुछ आंसर यहाँ पे हो गया हो गाइज। तो एज ऑलवेज लाइक बटन ज़रूर दबाएं एंड नीचे जो है सब्सक्राइब करना भी मत भूलें एंड कमेंट ज़रूर छोड़ें कि आपको ये वाली सीरीज़ जो है कैसी लग रही है। बहुत मेहनत है इसमें, एक सवा एक घंटा मेरे को सब स्क्रीनशॉट्स लगाने में लगता है, एक घंटे का आज रिकॉर्डिंग भी हो गया है। सो आई होप आपको ये पसंद आ रहा हो। अगर नहीं आ रहा है तो भी मुझे नीचे आप ज़रूर बता सकते हैं guys. This is Shivam signing off, मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए as always take care and make sure कि आप अपनी फैमिलीज़ के साथ ज़्यादा स्पेंड टाइम जो है ज़्यादा टाइम स्पेंड कर रहे हैं, सारा दिन कंप्यूटर स्क्रीन पे नहीं चिपके हैं। क्रिप्टो का प्राइस देखने के लिए थोड़ा सा दिमाग को शांति दें एंड चिल मारें। मिलते हैं अगले वीडियो में गाइस, टेक केयर।